नमस्कार दोस्तों, मेरे पाम रीडिंग चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज 25 वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। ये सिविल सर्विसेज के लिए तैयारी कर रहे हैं, पहला स्टेट पीसीएस के लिए तैयारी कर रहे हैं। तो ये जानना चाहते हैं कि इनके हथेली पर ऐसे कुछ योग हैं जिससे ये स्टेट पीसीएस या सिविल सर्विसेज को क्वालिफाई कर सकते हैं। अगर है तो किस प्रकार के चिन्ह हैं वो और कब इसके परिणाम मिलेंगे इनको। तो आप बिल्कुल चिंता ना करें, आपके क्वेश्चंस को हमने गहराई पूर्वक सुन लिया है। अब बताने का कोशिश करूँगा, जो भी आपके हाथ पर पॉजिटिविटी होगी, जो भी आपके हाथ पर नेगेटिविटी होगी, हर विषय पर महत्वपूर्ण तरीके से बात करते हुए बताएँगे एवं समझाएँगे। अगर मैं पॉजिटिव चीज़ की बात कर लूँ तो डेफिनेटली हाथ पर पॉजिटिविटी है और ज़बरदस्त पॉजिटिविटी है। ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में सफलता को प्राप्त करते, तरक्की को प्राप्त करते, इस बात में कोई संदेह नहीं है। अब सिविल सर्विसेज क्वालिफाई होगा कि नहीं, ये एक महत्वपूर्ण सवाल है। तो आइए देखते हैं। तो अगर किसी व्यक्ति के हाथ पर पॉजिटिविटी की बात कर लूँ, सुई की तरह पतली भाग्य रेखा हो जो कि इनके हाथ पर मुझे दिख रहा है, और ये भाग्य रेखा इतनी ज़्यादा स्ट्रांग होने से इस जातक के जीवन में धन का अभाव कभी नहीं होता, क्योंकि भाग्य रेखा अगर पतली हो, विजिबल हो, तो इसके अच्छे परिणाम आपके जीवन पर आते हैं। आगे भी ये देख लीजिए, भाग्य रेखा बेहतरीन होकर चल रही है, यहाँ से भी भाग्य रेखा जीवन के अंतिम समय तक है। ये वाली अगर आप गौर करेंगे तो जीवन के अंतिम समय तक है। सरकारी क्षेत्र से धन लाभ की स्थितियां, सरकारी क्षेत्र से धन लाभ के योग प्रॉपरली हाथ पर डेवलप्ड है, तो इस केस में जातक के जीवन में सरकारी क्षेत्र से धन लाभ होता है, प्रॉब्लम्स कुछ भी नहीं होती। अगर ऐसे व्यक्ति तैयारी करे, मूल रूप से स्ट्रांग तैयारी करे, तो इनका नौकरी होना तय होता है। लेकिन किस लेवल का होगा वो इंडिकेट आपका सूर्य रेखा कहता है और सूर्य रेखा करता है। अगर सूर्य रेखा बड़ी हो, माइंड रेखा से ऊपर हो, तो आपको उच्च अधिकारी बनने से दुनिया का कोई भी ताकत नहीं रोक सकता। इनकी सूर्य रेखा उतनी बड़ी नहीं है, यहां पर आके ब्रेक हो चुकी है। यहां पर एक और सूर्य रेखा है, यहां पर एक और सूर्य रेखा है, मतलब तीन सूर्य रेखा हाथ पर मौजूद है। तो ये इंडिकेट कर रही है जातक के जीवन में सफलता, कम मेहनत में ज्यादा बड़ी सफलता को ये जरूर इंडिकेट कर रही है। इस केस में जातक सफलता को प्राप्त करते हैं, तरक्की को प्राप्त करते हैं, इस बात में कोई संदेह नहीं है। पहला बात तो ये दिख गया मुझे। अब कितनी बड़ी सफलता मिलेगी तो यूपीएससी को लेकर मेरे तरफ से ना है, क्योंकि आपका यूपीएससी कितना भी प्रयास कर लो नहीं होगा। इसका दूसरा कारण आपकी हृदय रेखा भी है, मैं बताऊंगा। लेकिन स्टेट पीसीएस को लेकर चांसेस बने हुए हैं। अगर आपने सार्थकता के साथ प्रयास किया, अभी से लगे रहे, एक दो साल तीन साल लगातार प्रयास करते रहे तो स्टेट पीसीएस हो जाएगा। तो दो तीन साल अगर आप पेशेंसली प्रयास कर पाए तो करें, नहीं तो छोटे नौकरी के लिए तैयारी करना शुरू कर दो, नहीं तो छोटे नौकरी के लिए तैयारी करना शुरू कर दो, आपका हो जाएगा। लेकिन बड़े नौकरी के लिए आपको अभी भी यहाँ से तीन साल और एक्स्ट्रा लेके चलना पड़ेगा, आपको विशेष मेहनत करना पड़ेगा, विशेष आपको इंपॉर्टेंस दे के पढ़ाई की तरफ रुझान और रुचिवान होना पड़ेगा, तभी जाके आप विशेषतम सफलता या कह लो आप स्टेट पीसीएस के एग्जामिनेशन क्वालिफाई कर पाएंगे। एकदम ये आपका भाग्य है। अब इस बात को अगर आप एक लॉजिकल पूर्वक लेते हैं कि गुरुजी ने कहा है, कुछ सोचा समझा हुआ रणनीति के हिसाब से ही कहा होगा, आपको सफलता दिलाने के लिए ही कहा होगा, अगर आप इस तरीके से सोचोगे तो दिक्कत नहीं होगा। अगर आप इस तरीके से सोचने लगेंगे गुरुजी ने कह दिया चैलेंज के रूप में ले लेंगे, तो क्यों समय बर्बाद करना। अगर आपको करना है तो करिए, नहीं तो फिर मैंने कहा कि दो तीन साल प्रयास कर लीजिए आप, आपका स्टेट पीसीएस हो जाएगा, यूपीएससी में एलिजिबिलिटी में थोड़ा कमी है। दूसरा मैंने कहा कि अगर आपके इसके छोटे नौकरी की तरफ आप देख रहे हो तो वो ज़्यादा बेटर, वो ज़्यादा बेटर डिसीजन रहेगा, ज़्यादा बेटर आपका निर्णय रहेगा। चलिए पॉजिटिविटी खत्म हो गई और पॉजिटिव चीज़ पर अगर मैं विचार कर लूँ तो जीवन रेखा अच्छी है, राहु रेखा नहीं है। एक कॉन्फिडेंस, एक, एक बोलने का ये मुझे जरूर कॉन्फिडेंस मिल रहा है कि ऐसे व्यक्ति अगर प्रयास करेंगे सफलता को प्राप्त करेंगे, क्योंकि राहु रेखा नहीं होने से क्या होता है ना कि जो ऑब्स्टेकल है वो लाइफ में मूल रूप से नहीं रहते हैं। जो ऑब्स्टेकल है, जो परेशानियां हैं, वो मूल रूप से जीवन पर नहीं परेशान करती हैं। तो वो ऑब्स्टेकल, परेशानी, इस चीज़ को लेके कोई विशेष तनाव भी आपके हाथ पर मुझे नहीं दिख रहा है। अगर मैं आगे विचार कर लूँ तो थोड़ा बृहस्पति दबाव में है, नेगेटिविटी, नेगेटिविटी एक बहुत बड़ी है ये, तो इसका आप रेमेडी कर ले, नहीं तो कुछ धोखे मिलने के चांसेस को ये ज़रूर बता रहा है। इस केस में जातक के जीवन में तनाव, परेशानी उत्पन्न जरूर हो सकती है। अगर मैं आगे विचार कर लूँ तो बुध रेखा का अभाव है, तो ऐसे भी आप बिजनेस की तरफ कहाँ रुझान है आपका, आपका तो नौकरी के प्रति रुझान है, तो व्यापार के प्रति रुझान रहता तब तो बुध रेखा का इंपॉर्टेंस था। जब व्यापार के प्रति रुझान ही नहीं है तो बुध रेखा का कोई खास इंपॉर्टेंस जीवन पर होगा भी नहीं। एक बहुत बड़ी नेगेटिविटी आपके हाथ पर है जो कि आपको विशेषतम तनाव दे सकती है। वो क्या है वो देख लीजिए, आपके हृदय रेखा की एक बनावट ऐसे गई, यहाँ पर ठीक से समझना, एक बनावट ऐसे गई, एक बनावट ऐसे, तो ये हृदय रेखा प्रॉपरली टूटी हुई है, ये हृदय रेखा प्रॉपरली टूटी हुई है। इस केस में जातक के जीवन में परेशानी आता है, इस केस में जातक के जीवन में तनाव आता है, इस केस में जातक के दिमाग में बहुत प्रकार की नेगेटिविटी चलती रहती है, कुछ ना कुछ प्रॉब्लमेटिक या कुछ ऐसी चीज़ें जीवन पर घटित होती है जो बेसिकली नहीं होना चाहिए। तो ये एक बेहतर नेगेटिविटी है, तो इसका आपको रेमेडी यथाशीघ्र समय रहते हुए जरूर कर लेना चाहिए, आपके लिए बेहतर रहेगा, बिल्कुल बेहतर रहेगा। चलिए यहाँ पर से ये होगी पॉजिटिविटी नेगेटिविटी, प्रश्न भी मैक्सिमम मैंने क्लियर कर दिया है। आगे जीवन पर सफलता को लेकर, यूपीएससी को लेकर क्या चांसेस बने हुए हैं, तो अभी कम बने हुए हैं। हाँ, आप की जो नेगेटिविटी है इसको आप जरूर रिजॉल्व कर लें, इसको आप ज़रूर इसका सॉल्यूशन लेके कर लें, जिससे क्या होगा ना, मैं आपको सॉल्यूशन तो जरूर दूंगा लेकिन ईमानदारी पूर्वक कर लेना, जिससे ये होगा कि आपके जीवन में जो मैंने स्टेट पीसीएस को लेकर दो से तीन वर्ष का बात कहा, वो दो से तीन वर्ष नहीं रहेगा, वो उसके पहले ही आपको स्टेट पीसीएस में भी सफलता ज़रूर मिल जाएगी।
अगर मैं आगे देख लूँ तो कुछ थोड़ी सी ये विवाह रेखा एक से अधिक है, तो ये भी थोड़ा बृहस्पति भी गड़बड़ है और ये विवाह रेखा का भी अटपटा इंडिकेशंस, तो ये बताता है कि जातक के जीवन में थोड़ा तनाव आ सकता है, जातक के जीवन में थोड़ी परेशानी आ सकती है। किस चीज़ को लेके? तो वैवाहिक जीवन को लेके। तो इसका आपको रेमेडी अभी से ही करना होगा, जो ज़्यादा बेहतर रहेगा आपके लिए। अभी आपके जीवन रेखा से आगे के लाइफ को अपन क्लियर कर देते हैं, चीज़ों को समझा देते हैं। तो ये माइंड रेखा हो गई, ये लाइफ लाइन हो गई, हाईली इंडिपेंडेंट है। ऐसे व्यक्ति बहुत ज़्यादा इंडिपेंडेंट होते हैं, इंडिपेंडेंसी में कोई खास तनाव नहीं है। कुछ ट्राइंगल्स हैं जो डिग्री पूरे करने के योग को बता रही थी। इंडिपेंडेंट आप महज 22-23 वर्ष की आयु में हो गए, मतलब जातक 22-23 वर्ष की आयु में ही इंडिपेंडेंसी को प्राप्त कर लेते हैं। आगे यहाँ पर एक प्रगति की रेखा लगभग 30 वर्ष के आसपास थी, फिर एक प्रगति की रेखा या 28 वर्ष के आसपास, ये 30 वर्ष। उसके बाद भी जीवन रेखा बहुत बढ़िया है, हल्की हल्की प्रगति की रेखा के साथ है, मतलब जीवन पर कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ तरक्की व प्रगति आपको मिलते रहेगी। आगे भी जीवन रेखा बढ़िया, एक मेजर परिवर्तन आएगा, संभवतः बहुत बड़ा प्रमोशन आपको मिल जाए 55 वर्ष में, उसके बाद भी जीवन रेखा बहुत बढ़िया। तो लाइफ लाइन में तो प्रॉब्लम्स ही नहीं है। ये एक ज़बरदस्त आपकी मंगल रेखा, इस प्रकार की मंगल रेखा हो तो फिर बचाव कराती है, जीवन के फल को इनहेंस करती है। अगर मैं आगे देख लूँ तो लग्जूरियस लाइफ के पूरे योग बने हैं, वो तो रहेगा। ये मनी मैनेजमेंट की रेखा कितनी शानदार, तो मनी मैनेजमेंट मैनेज में भी आप बहुत प्रबल है। गजब का शुक्र है तो जीवन एकदम कंफर्टेबिलिटी के साथ बीतता है। थोड़े बहुत टेंशन के लाइन ज़रूर है, थोड़ा टेंशन होता है। शुक्र मंगल प्रबल है तो इस केस में कंफर्टेबल लाइफ आप ज़रूर बिताते हैं। गजब का थंब है, स्ट्रांग इच्छा शक्ति है, यवा आकृति है, जब भी सपोर्ट चाहिए ज़रूर मिलेगा। डिजायर्स के अच्छे लाइन है तो बड़े महत्वाकांक्षी, बहुत ज़्यादा महत्वाकांक्षी नेचर को ये बता रहा है, और बेहतरीन थंब है तो व्यक्तित्व बहुत शानदार। समझदारी के लोग काफ़ी अच्छी समझदार हैं। फिंगर पर करी रेखा इंडिकेट कर रही है, दिल के बड़े अच्छे व्यक्ति हैं। अटेंड करे अच्छी धार्मिक आस्था। सैटर्न फिंगर लंबी है तो मेहनती है। सूर्य फिंगर हिम्मत को बता रहा है, बुध फिंगर फोर्सफुलनेस तक है, तो कम्युनिकेशन स्किल वाइज भी बहुत प्रबल, वाक पड़ोता बड़ी अच्छी होती है। परोपकारी रेखा ये रिंग ऑफ सोलेमन हुआ बेसिकली। इस केस में जातक को ईश्वर से बड़ा जुड़ाव होता है और ऐसे व्यक्ति आस्थावान होते हैं ईश्वर के प्रति। यहाँ से भी कुछ आपके परोपकारी रेखा है, सबके लिए करना चाहते हैं। माइंड रेखा अच्छी है, दिमाग के तेज है। हृदय रेखा पर सामान्य भावुकता, बैलेंस ठीक है एक समय के बाद लगभग तैंतीस चौंतीस के बाद, तो इसका बेनिफिट मिलेगा। यहाँ से दबाव है तो काफ़ी मेहनती। जीवन के अंतिम समय तक भाग्य रेखा, क्या बात है, भाग्य का साथ और विकास मिलेगा। एक रेखा आपकी जो कि सरकारी क्षेत्र से धन लाभ की तरफ इशारा करा रही है, ये भी बृहस्पति पर जा रही है, तो आपको डेफिनेटली सरकारी क्षेत्र से धन लाभ मिलेगा। लाइन ऑफ एजुकेशन अच्छा है, समझदार है, गजब की सूर्य रेखा यहाँ से भी दिख रही है, बेहतरीन। तो एक से अधिक सूर्य रेखा इंडिकेट करती है जातक के जीवन में तरक्की और कम मेहनत में ज़्यादा सफलता। बुध पे कड़ी रेखा, दिमाग तेज है, ये सब भी सूर्य रेखा के ही ब्रांचेस है, मतलब टैलेंटेड है। पारिवारिक सुख या फिर पारिवारिक सपोर्ट आपको जीवन पर जरूर मिलेगा। शुक्र और ये सूर्य बुध बढ़िया है तो कंफर्टेबल लाइफ रहेगी। दोनों मंगल बढ़िया एनर्जेटिक है। मंगल किसी व्यक्ति का बढ़िया हो तो पराक्रमी, एनर्जेटिक, समर्पित ये होते हैं अपने जीवन को लेकर, नो डाउट। बुध रेखा थोड़ी कम सार्थक है तो ये इंडिकेट कर रही है कि ऐसे व्यक्ति को इसका विशेष परिणाम नहीं मिल पाता। बिजनेस में कोई खास इंडिकेशंस नहीं है, कोई खास योग नहीं है, व्यापारिक दृष्टिकोण से कोई खास सफलता के योग बने भी नहीं हैं।
चंद्रमा देखा जाए तो बेहतर स्थिति में है। इस प्रकार का चंद्रमा आपको धन लाभ कराता है, आकस्मिक धन लाभ की श्रेणी में यह आगे बढ़ाता है। जातक आकस्मिक धन लाभ कर सकते हैं, जीवन पर सफलता को प्राप्त कर सकते हैं, तरक्की को प्राप्त कर सकते हैं, नो डाउट। ये एक भाग्य रेखा बड़ी बेहतर स्थिति में है। आगे भी भाग्य रेखा बढ़िया चल रही है, छत्तीस वर्ष के बाद भी एक से अधिक ब्रांचेस के साथ है। इसका भी आपको फल जरूर मिलेगा, जीवन पर तरक्की प्रगति जरूर देगी। तो ये था इनके हथेली का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए, लाइक कर दे, कमेंट करें, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप व्यक्तिगत रूप से हस्तरेखा दिखा के सही जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, हमारा व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।